दोस्तों अगर आप लकरी का बोड आपके घर में लगा हो और अंदर से लकरी इस तरीके से सड़ गया हो और यह जो पोड है यह फिट नहों तो क्या करें तो चलिए देखिए हमारे इस वीडियो को नमस्कर दोस्तों स्वागत आपका हमारे यूट्यूब चनल हेल्पिंग भारती पर तो दोस्तों यह देखिए यह बोड है तो काफे दिनों से मैं इसको देख रहा था कि यह टाइट नहीं हो रहा था मैंसा ऐसे धुला उगर रहा था तो अभी मैंने इसको खोला तो देखा क कि अंदर यह जो लक्री होता है दोस्तों बिल्कुल सड चुका है तो अभी मैंने जैसे यहां देखिए जैसे खोला है सारे सड के इधर रीचे गए और यह बिल्कुल एक साइट से जिदर आपका इधर से इधर का जो यह लक्री था विल्कुल सड़ा हुआ था और इस पर मैंने किया हाथ में आगया और यह देखिए साइट से इधर से भी यह सब भी सारा है तो फिर भी थोड़ा सा चल जाएगा क्योंकि स्कुरू दोस्तों इसी पर कहसा आता है तो इसकुरू निकल जा रहा था देखिए हमने इसमें बड़ा इसकुरू यहां पर लगाया फिर कि यह टाइट नहीं हो पा रहा था तो हम सोचे कि चलिए इसको हटा के सैड में दूसरे तरफ कोई दूसरा लक्री लगा देते हैं तो इसलिए हमने इसको यहां से निकाल दिया है और चलिए यहां पर हमने एक छोटा सा कटा हुआ हमारे पास पीस है तो इसको हम इसमें नहीं आज ही तूस्वर हुराय जूजा एक पास इसको हमारे से कट कर लेते हैं तो दोस्तі हमने इसको कट कर लिया है अब चलिए इसको सेड करते हैं ताकि इसमें स्कुरूक कर सके, अब आपक्य गहर घर में कोई अगर लकरी का है कोई कि आजकल तो लोग लोहा के लगाते हैं तो लकरी का है तो आप इसको पूरा बूड़ आपको हटाने की जरुद नहीं है सिम्पल एक सैट से थोड़ा बड़ा काटे है तायकि इसको हटोरी से ठोकने के बाद इसमें विल्कुल ऐसे मैं इसको ठोकूँगा तो फिट हो जाएगा फिर इसमें की कीलूल मारने की जरुद नहीं पड़ेगी तो दिखे हमने हलका सा बड़ा इसको काटा है तो चलिए इस किसना फिट करते हैं फिर इसमें स्कूरू कस देंगे तो हट होरी की जरुत पड़ी है कि अब मुझे कि इसमें हमें फिट हो चलिए दोस्तों इसको यहां ऐसे लगाकर और फिर इस हट होरी से इसको अंदर ठोक देते हैं यह देखे दोस्तों हमने इसको अंधा ठोकते हैं इस पर कोई कील मारने के जरूत नहीं है कुछ नहीं तो इस तरीके से आफ ऐसे ठोक लें और यहां साइट से थोड़ा थरा पेंच देदेंगे ताकि यह बिल्कुल टाइट हो जागा एक उपर से यहां पर अलका सा पेंच को कोई और यह की नीचे थाकि बिल्कुल एकदम बढ़िया से टाइट हो जाएगा दिवाल की मदद उपर से दिवाल और नीचे दिवाल है इससे यह कर जाए है तो गैस नीचे जो गैप आप यहां देख रहे हो इस गैप को हम इससे भल भर देते हैं इस तरीके से और इस पर भी फात्वरी के मदद से इसको थोड़ा सा थोड़ा साल का ठोक देंगे कि बिल्कुल अब टाइट हो जाएगा और उपर भी यह जो गैप देख रहा है दोस्तों इसमें भी थोड़ा सा कुसी गैप लकरी का ही यहां पर तो उपर हम इस पेच को लगाकर इसको भी ठोक दे गोड़े मद यह जाएगा दोस्तों इसमें यह बाहर बहु ढाइगा और इसके प्रसे ऑफ जरूत नहीं है हमने कोह सिसं किया था किकि से हो जाएगा लेकिन उसकी आप को ज़रूत सब्सकूल काएगा है तो इस तरीके से आपका बिलकूल एक ठीक होजाएगा आप किसी भी एलेक्रिसियन को बुलाने के जरूद नहीं है आप अपुद से भी खर सकते हैं तो दोस्तों कैसे लगा वीडियो जरूर वीडियो बदाया कैसे लगा फड़िए यहां पर कितने कच्रे में इसमें से निकले हैं यहां में भी शूद्धार प्रशच से लिए ठीकर नुकले है और इसके जेटे लगा है इस तरीके से दोस्तों वाकर गड़ा शार्वफ, वारे देखे हमने से लजिए देख़ते हैं तो यह देखिए यहाँ पे तो सड़ गया है यह तो मैंने आपको दिखाया है और इसमें हमने यह 100 रुपे का नया स्विच आता है दोस्तों एंकर का ही है पहले दोस्तों इस तरी के आता था अब यह प्लास्टिक आता है तो यह आप देख लें तो चलिए हम इसको भी रहा ल इसमें जोडते हैं नई बादी शीच में चलिए इसको आता है और यह जो हमारा वायर है इसको यहां कनेक्ट करते हैं कि दोस्तों ट्विस्टर में लाइट आ रहा है तो हमारा यह बिल्कुल connection हो चुका है तो चलिए हम इस बूड को कर्सते चाहिए दोस्तों इसको माह से न छाफ स्वीच घब बदला चुका है ये देखिए नहीं हमने चेंज कर दिया है और चलिए भी इसमें फ्यूज लगा देखते हैं आपको 20-25 रुपर आसानी समय जागा इस पर उसको भी क्वोलते हैं और इसको भी जोड़ते हैं ट्विक्टर से फिलें में चेक कर लेकिन है इस पर लाइट है किने तो कोई टेंसा नहीं है चलिए इसको हम भी जोड़ लेगते हैं इसको अैसे निकाल लिया है इसका दोस्तों फिर यो यो जी स्वीच्च भीटल्ष हुआ है करदा तो इसलिए ले रेसले करें हैं लाइफ भर घाथा हं उसको पेस्काट अायरत पास दिया है जै। मैं लेऄं आख यह सूले तयों पास वे यह एक मरहbnें दिश्ट नहीं है तो वीडियो अच्छे लागा तो प्लेज वीडियो को लाइक करें दोस्तों को सेर करें और कॉमेंट करके बता कि कैसे लागा आपको वीडियो तो आज के दोस्तों इतना है अब तक के लिए गुड़ बाई